अगुवानी सुल्तानगंज महासेतु का स्ट्रक्चर अगर रविवार की जगह किसी और दिन गिरता तो क्या होता? नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. जब से bihar की पुल ताश की पत्तों की तरह भरभरा गई है, तब से लगातार bihar की राजनीति भी गर्मा गई है। जहां एक तरफ मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उनके सरकार से ये सवाल किया जा रहा है विपक्ष के द्वारा कि आखिरकार चौदह महीने में एक ही पुल दो बार कैसे गिर सकती है। वहीं दूसरी तरफ अब ये सवाल उठाया जा रहा है कि अगर रविवार की जगह किसी अन्य दिन, यानी कि जिस दिन काम कर रहे मजदूर उस पुल पर काम कर रहे हों उस दिन गिरता तो आखिरकार उन मजदूरों का क्या होता। अगुवानी सुल्तानगंज महासेतु के सुपर स्ट्रक्चर अगर रविवार को छोड़कर अन्य दिनों में गिर जाता तो कम से कम चार सौ मजदूरों की जान जा सकती थी। महासेतु के निर्माण कार्य को तेजी से पूरा करने के लिए प्रतिदिन क्षतिग्रस्त सुपर स्ट्रक्चर के हिस्से वाले क्षेत्र के दिन के शिफ्ट में चार सौ मजदूर काम करते हैं, जबकि रात के शिफ्ट में बाहरी सहित तीन सौ मजदूर काम करते हैं, यानी प्रतिदिन सात सौ मजदूर काम करते थे। रविवार को कंपनी की ओर से सिंगल शिफ्टिंग के लिए काम लिया जाता था। बताया जाता है कि गत चार जून को भी इस सुपर स्ट्रक्चर वाले हिस्से पर अन्य दिनों की तरह मजदूर काम कर रहे थे, लेकिन दूसरे शिफ्ट में रविवार की छुट्टी को लेकर काम नहीं कराया गया था। पुनर्निर्माण में लगे स्थानीय कर्मी कन्हैया चक गांव निवासी मुकेश कुमार ने बताया कि रविवार को भी सिंगल शिफ्ट में दोपहर एक बजे तक काम कराया था, लेकिन घटना के दिन यानी कि एक घंटा पहले यानी दिन के एक बजे से काम बंद कर दिया गया था। अब लोगों के बीच ये सवाल उठ रहा है कि आखिर एक घंटा पहले ही काम क्यों बंद करा दिया गया? क्या निर्माण एजेंसी ने इंजीनियरिंग को कोई दुर्घटना होने का एहसास नहीं हो गया था? खैर जो भी हो, लेकिन सोमवार को घटनास्थल पर जुटी भीड़ में सिर्फ एक ही सवाल उठ रहा है कि आखिर एक घंटा पहले काम को क्यों बंद कराया गया। खीराडीह गांव के अरविंद गुप्ता ने एक घंटा पहले काम बंद होने पर बताया कि कुछ कुछ तो बात हो रही होगी, मामला जांच के बाद ही स्पष्ट हो पाएगा, लेकिन लोगों के बीच महासेतु के गिरे सुपर स्ट्रक्चर को लेकर सवाल उठाए जा रहे हैं। Ganga घाट अगुवानी सुल्तानगंज के बीच सरकार द्वारा संचालित महत्वाकांक्षी परियोजना निर्माण कार्य के दौरान अंतर्गत बतौर चौदह महीने में दूसरी बार पुल का सुपर स्ट्रक्चर गिर गया है। पुल के गिरने से क्षेत्रीय वासियों के दशकों से फोरलेन पुल पर यात्रा करने का सपना चूर-चूर हो रहा है। इस दुर्भाग्यपूर्ण घटना से क्षेत्र के लोगों के बीच निर्माण कार्य की गुणवत्ता पर असंतोष व्याप्त हो रहा है। लगातार दूसरी बार हुई घटना के क्षेत्र के लोगों के बीच पुल निर्माण कार्य के उच्च स्तरीय जांच के बाद पुनः निर्माण कार्य शुरू करने की बातें जोर पकड़ ली है। Ganga घाट अगुवानी में आंधी और पानी का इस प्रकार महत्वाकांक्षी परियोजना के भरभरा कर गिर जाने पर अपने आप में अब प्रश्न चिन्ह खड़ा हो रहा है।
नदी में गिरे स्लैब के बिखरे रड, घटिया सीमेंट से किए गए काम की गुणवत्ता की पोल खुल रही है। पुल निर्माण में लगे स्लैब मिट्टी के पक्के बर्तन की भांति चकनाचूर हो गया है। अब बिखरे स्लैब देखकर सहज ही अंदाजा लगाया जा सकता है कि bihar पुल निर्माण निगम और वहीं एसपी सिंगल कंस्ट्रक्शन कंपनी के इंजीनियर कार्य की प्रगति कितने सजग थे। जहां एक तरफ 14 महीने में दूसरी बार ये घटना हुई है, जहां अगुवानी सुल्तानगंज महासेतु पुल जो है वो दूसरी बार निर्माणाधीन पुल जो है वो गिर गई है, जिस पर अब सरकार से ये सवाल किया जा रहा है कि आखिरकार आपने कौन सा स्ट्रक्चर ऐसा बनाया है, किस तरीके से आप पुल का निर्माण कर रहे हैं कि निर्माण होते होते ही ये पुल गिर रही है। और सबसे बड़ा सवाल है कि अगर रविवार की जगह ये आम दिनों में पुल गिरती तो कितने ज़्यादा मजदूरों की जान चली जाती। फिलहाल के लिए इस खबर के इतना ही। अपडेट्स और न्यूज़ के लिए देखते रहे news4nation।